जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज दोस्तों हम लोग इस वीडियो के माध्यम से टैली में सबसे क्विक और फास्ट बिल बनाना सीखेंगे। अगर आप टैली में बिल बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए 110% उपयोगी होगा, क्योंकि आज जो हम आपको ट्रिक बताने वाले हैं वो 100% जो है आपकी टैली में सबसे फास्ट और क्विकली बिल का जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको टैली को ऑन कर लेना है दोस्तों, और हम बिल्कुल फ्रेश तरीके से बताएंगे, इससे आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे कि आपने कुछ पहले से बना रखा है, ठीक है। इसलिए हम क्रिएट कंपनी करते हैं दोस्तों, और एक कंपनी हम फटाफट एबीसी नाम से ड्रॉ कर लेते हैं। एंटर करेंगे दोस्तों यहाँ से स्टेट और आप जो है कंट्री जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, और एंटर करके फाइनली हम एक्सेप्ट कर लेते हैं विदाउट यूजर आईडी और पासवर्ड का। तो चलिए दोस्तों ऑलरेडी मेरा एबीसी नाम से यहाँ पे एक कंपनी बन चुकी है जो 1 अप्रैल 22 से लेकर 31 तीन 2023 तक वर्क करेगी। अब इसमें दोस्तों हमें सेल्स बिल्स का डिज़ाइन करना है। तो सेल्स बिल डिज़ाइन हम लोग सबसे पहले कैसे करते हैं, तो चलिए ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला काम क्या करना है, तो डायरेक्टली आपको अकाउंटिंग वाउचर में जाना है और यहाँ से इंटर बटन प्रेस करना है। इंटर प्रेस प्रेस करने से आपको जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा दोस्तों। यहाँ से आपको परचेज ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है, तो परचेज का बॉक्स आपको ऐसा दिख जाएगा। अब यहाँ पे आपको सप्लायर्स नंबर डाल देना है, जैसे जीरो वन डाल दिए, डेट डाल देना आपका, इंटर करना है। पार्टी नेम में अल्ट के साथ यहीं पे सी बटन प्रेस करेंगे और एक पार्टी नेम हम यहाँ पे डाल लेते हैं आर ए जे राज। तो राज से हम परचेज करेंगे तो इसका लेजर आपका चला जाएगा सन्ड्री क्रेडिटर में, क्योंकि जिससे भी आप परचेज कीजिएगा कभी भी तो उसका लेजर आप डालिएगा सन्ड्री क्रेडिटर में। तो यहाँ से दोस्तों हम लेजर को सन्ड्री क्रेडिटर में डाल देते हैं। बिल बाय बिल ऑप्शन है, यहाँ से आपका नो रहेगा और इंटर प्रेस करते हैं। और इंटर प्रेस करने के बाद यहाँ से इंटर करके हम फाइनली राज को एक्सेप्ट कर लेते हैं और इंटर करके हम फिर से एक बार एक्सेप्ट करा देते हैं। अब दोस्तों एक लेजर बनाना पड़ेगा आपको परचेज का, तो फिर से हमें यहाँ अल्ट सी बटन प्रेस करना होगा। तो अल्ट सी प्रेस करेंगे तो फिर यहाँ पे लेजर क्रिएशन का आपको बॉक्स खुल जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप करना है परचेज। परचेज टाइप करेंगे जो कि अंडर जाएगा आपका परचेज अकाउंट में, तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों परचेज अकाउंट, इंटर करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जीएसटी से रिलेटेड कोई ऑप्शन नहीं पूछ रहे हैं, इसलिए हमें जीएसटी को यस करना है। तो F twelve F eleven यहीं पे प्रेस करेंगे दोस्तों और यहाँ से चले जाएंगे हम यहाँ पे स्टेटिक टैक्सेशंस में। तो एफ थ्री पे क्लिक करना है दोस्तों। तो जैसे ही आप एफ थ्री यहाँ पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, जिसमें जीएसटी को आपको क्या कर देना है, यस कर देना है और जीएसटी डिटेल्स को फिर से यस कर देना है, एंटर करना है। स्टेट अपना डाल लेना है, जीएसटी नंबर जो आपका होगा वो जीएसटी नंबर आप डाल लीजिएगा अपने कंपनी का और एंटर करके दोस्तों फाइनली एक्सेप्ट करा दीजिएगा। अब दोस्तों जैसे ही इंटर करके एक्सेप्ट कीजिएगा वैसे ही परचेज के लेजर में यहाँ पे आपको एक जीएसटी का जो है कि नया कॉलम दिखेगा, जीएसटी एप्लीकेबल, जिसको एप्लीकेबल कर देना है और जीएसटी डिटेल्स का ऑप्शन दिखेगा, इसको यस कर देना है। यस करने के बाद दोस्तों यहाँ से इंटर करके आगे बढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन पूछेगा, तो डिस्क्रिप्शन में यहाँ से गुड्स डाल देते हैं और एचएसएन कोड यहाँ पे छोड़ देते हैं, एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ से नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन पूछेगा दोस्तों, तो यहाँ से आपको परचेस टैक्सेबल को सेलेक्ट कर लेना है।
इंटर करना है। उसके बाद आपको जो यहाँ पे अप्लीकेबल चार्ज का ऑप्शन पूछेगा नो रहेगा और ये आपका क्रेडिट इनपुट का ऑप्शन भी नो रहेगा। उसके बाद आपको इंटीग्रेटेड टैक्स पूछेगा, तो अगर हम 18% टैक्स लगाने वाले हैं तो 18% इंटीग्रेटेड ऑल ओवर टैक्स यहाँ पे हम दे देंगे। उसके बाद 9% सेंट्रल, 9% स्टेट ऑटोमेटिक कर लेगा, केस 0% कर देगा आपका। और टाइप ऑफ सप्लाई में आप गुड्स का ट्रांजैक्शन करने वाले हैं तो यहाँ से टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स लेंगे और इंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। जैसे एक्सेप्ट करेंगे दोस्तों यहाँ पे आपका परचेस का लेजर जो है कि शो करने लगेगा। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे इंटर करके, तो यहाँ पे नेम ऑफ आइटम मेरा जो नहीं दिख रहा है उसके लिए हमें अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करने पड़े। उसके बाद आप कौन सा आइटम का ट्रांजैक्शन करने वाले हैं उसका नाम लिखेंगे। तो जैसे हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं एक माउस, इंटर करेंगे और यहाँ से अंडर प्राइमरी में अंडर जो है प्राइमरी में डालेंगे माउस को। अब दोस्तों यहाँ पे आपको यूनिट्स पूछे जा रहे हैं, तो यूनिट्स में हम यहाँ से अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करते हैं दोस्तों और यहाँ पे डाल लेते हैं पी और सी, पीस, जिसका फॉर्मल नेम होता है पी आई ई सी ई, और इंटर करेंगे और यहाँ से हम नॉट अप्लीकेबल डालते हैं दोस्तों और इंटर करके फाइनली हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। फिर इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद यहाँ से आपको अप्लीकेबल पूछेगा जीएसटी, तो जीएसटी को अप्लीकेबल कर देना है। सेट अंडर डिटेल्स को यहाँ से क्या कर देना है आपको, यस कर देना है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे हम गुड्स डाल देंगे, इंटर करेंगे, एक एच एस एन कोड डाल देते हैं और इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कैलकुलेशन का टाइप ऑन वैल्यू रहेगा। टैक्सेबिलिटी में दोस्तों यहाँ से आपको टैक्सेबल को सेलेक्ट कर लेना है, इंटर करना है। फिर इंटर करने के बाद इंटीग्रेटेड टैक्स यहाँ से 18% डाल देना है, सेंट्रल 9, स्टेट 9 और case 0%। Type of supply goods में डाल देना है और इंटर करके फाइनली एक्सेप्ट करा देना है। अब दोस्तों डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे कुछ लिखना है तो माउस के बारे में कुछ लिख सकते हैं, अदरवाइज आप इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद क्वांटिटी पूछेगा दोस्तों, तो आपको कितना पीस खरीदना है, जैसे 100 पीस खरीदना है तो 100 डाल लेते हैं, रेट 150 के रेट से डाल लेते हैं, इंटर करेंगे। और इंटर करने के बाद दोस्तों एक बार और इंटर कीजिएगा तो यहाँ पे आप इनपुट टैक्स लगेगा, तो अल्ट के साथ हम सी बटन प्रेस करेंगे यहीं पे और लगाएंगे input C G S T at the rate of 9%, enter करेंगे। अंडर जो है आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा, तो यहाँ से दोस्तों आपको ड्यूटीज एंड टैक्सेस को सेलेक्ट कर लेना है और टैक्स का टाइप आपको यहाँ से जीएसटी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो टाइप टैक्स पूछेगा दोस्तों, यहाँ से आपको सेंट्रल के लिए बना रहे हैं क्योंकि मैंने यहाँ सी दे रखा है, तो यहाँ से सेंट्रल को सेलेक्ट करेंगे दोस्तों। अब परसेंटेज 9% कैलकुलेट करना है सेंट्रल पे, तो सेंट्रल के लिए 9% ले लेते हैं। और राउंडिंग मेथड यहाँ से दोस्तों नॉर्मल राउंडिंग डालेंगे और इंटर करेंगे और इंटर करके फाइनली हम इसको एक्सेप्ट करा देते हैं। फिर यहाँ से इंटर करेंगे दोस्तों तो ऑटोमेटिक 9% यहाँ पे टैक्स आपका कट जाएगा। उसके बाद अल्ट के साथ फिर यहाँ पे सी बटन प्रेस करेंगे। अब बनाएंगे दोस्तों एक input S G S T at the rate of 9%, enter करेंगे। यहाँ से फिर से ये ड्यूटीज एंड टैक्सेस में ही जाएगा और टैक्स का टाइप यहाँ से दोस्तों जीएसटी हो जाएंगे, इंटर करेंगे। और इंटर करने के बाद यहाँ से आपको स्टेट टैक्स सेलेक्ट करना है और परसेंटेज आपको 9% सेलेक्ट करना है, मतलब 9% लिखना है। राउंडिंग मेथड यहाँ से दोस्तों नौ, नॉर्मल राउंडिंग रखना है और इंटर करके आपको एक्सेप्ट करा देना है। उसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ से टैक्स आपका कट जाएगा। इंटर करेंगे और एक नरेशन लिखेंगे B E I N G purchase, तो दोस्तों आपने यहाँ पे जो है कि परचेज का काम कर लिया है 100 पीस का। अब इसको हमें क्या करना है, सेल्स करना है और उसका बिल प्रिंट करना है। तो सेल्स करने के लिए शॉर्टकट की हम एफ एट प्रेस करते हैं दोस्तों, तो यहाँ से सेल्स का बॉक्स खुल जाता है। उसके बाद आपको यहाँ से रेफरेंस नंबर पूछना है, तो रेफरेंस नंबर एक डाल देने हैं आपको, इंटर करने हैं। उसके बाद पार्टी का नाम, तो किस व्यक्ति से बेचना है आपको, तो अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करते हैं। जैसे मान लिया जाए D double E P A K Deepak से बेचना है, तो यहाँ से दीपक सेलेक्ट कर लेते हैं, जो कि लेजर जाएगा आपका सन्ड्री डेटर्स में। तो यहाँ से दोस्तों सन्ड्री डेटर्स को सेलेक्ट करेंगे, बिल बाय बिल ऑप्शंस को यहाँ से हम नो कर लेते हैं और इंटर करेंगे। और इंटर करने के बाद दोस्तों इसको एक्सेप्ट करा देते हैं और कोई डिटेल्स नहीं डालना है, क्योंकि मुझे दीपक से सेल्स करना है, तो सिर्फ दीपक मेरे लिए डेटर्स है, तो डेटर्स डाल देते हैं। इंटर करके दोस्तों हम नीचे आएंगे यहाँ से, और नीचे आने के बाद यहाँ से लेज़र पूछेगा, तो अल्ट के साथ हम यहाँ सी बटन प्रेस करेंगे और एक लेज़र बनाएंगे हम यहाँ पे सी का, आ, सेल्स का, जो कि अंडर जाएगा आपका सेल्स अकाउंट में, और इंटर करेंगे। यहाँ से जीएसटी अप्लीकेबल को दोस्तों अप्लीकेबल कर देंगे और जीएसटी डिटेल्स को यहाँ से यस कर देंगे। डिस्क्रिप्शन में टाइप कर देंगे गुड्स, इंटर करेंगे और इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ से नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन जो पूछ रहा है दोस्तों, इसमें सेल्स टैक्सेबल आपको डालना है, तो सेल्स टैक्सेबल डालेंगे और इंटर करके आगे बढ़ेंगे। अब इंटीग्रेटेड टैक्स दोस्तों पूछ रहा है, तो इंटीग्रेटेड में 18% मुझे टैक्स चार्ज करना है, तो 18% डालेंगे। 9% आपका सेंट्रल का हो जाएगा, 9% स्टेट का, केस 0% हो जाएगा। और टाइप ऑफ सप्लाई यहाँ से हम लोग गुड्स को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इंटर करके फाइनली हम एक्सेप्ट करा देते हैं दोस्तों। अब सामान कौन सा है, तो सामान ऑलरेडी आपका बना हुआ है दोस्तों। कीबोर्ड का आप स्पेस बार बटन जो है वो प्रेस कीजिएगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे सामान आपका दिख जाएगा। जैसे माउस को सेलेक्ट करते हैं, इंटर करेंगे। अगर मान लिया जाए मुझे दो पीस बेचना है, 180 के रेट से बेचना है, इंटर करेंगे। अब इंटर करने के बाद दोस्तों जैसे माउस के नीचे एक बार कर्सर है तो एक बार और इंटर करना है, तो एक स्टेप और नीचे कर्सर आएगा। अब अल्ट के साथ यहाँ से सी बटन प्रेस करना है और बनाना है इसके लिए output C G S T at the rate of nine percent. Enter करेंगे, जो आ जाएगा आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। तो यहाँ से दोस्तों हम सेलेक्ट कर लेते हैं ड्यूटीज एंड टैक्सेस। यहाँ पे आपको दिख रहा है ड्यूटीज एंड टैक्सेस, इंटर करेंगे। उसके बाद टैक्स जो है आपका जीएसटी है, तो जीएसटी को सेलेक्ट कर लेंगे, जिसमें आपका टाइप जो पूछ रहा है वो कैसा टाइप होगा, तो सेंट्रल टाइप होगा। परसेंटेज कितना लेना है, तो 9% लेना है। और यहाँ से मेथड क्या रहेगा राउंडिंग का, तो नॉर्मल राउंडिंग रहेगा और इंटर करके एक्सेप्ट करा देते हैं। तो दोस्तों ऑटोमेटिक ये 9% जो है आपका कट जाएगा। उसके बाद फिर एक बार नीचे करके आना है आउटपुट और एस बनाना है आपको, तो अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करने हैं और बनाने हैं O U T P U T output S G S T at the rate of nine percent. Enter करेंगे दोस्तों, ये भी अंडर जाएगा आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। यहाँ से टैक्स सेलेक्ट कर लीजिएगा जीएसटी, इंटर करेंगे और एस का स्टेट लेते हैं तो यहाँ से टैक्स टाइप स्टेट लेंगे, परसेंटेज 9% देना है, 9% देंगे। राउंडिंग मेथड आपका हो जाएगा नॉर्मल राउंडिंग और इंटर करेंगे दोस्तों और एक्सेप्ट करा देंगे। जैसे ही 9% डालेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिक ऑटो कैलकुलेट हो जाएगा टैक्स कट करके और आपका जितना अमाउंट है ऑटो कैलकुलेट हो जाएगा। नरेशन टाइप कीजिएगा B E I N G S O L D sold, और फाइनली हम लोग एक्सेप्ट करा देते हैं। अब दोस्तों इसका बिल प्रिंट करने के लिए हम लोग एस्केप से बैक जाते हैं और यहाँ से जाना पड़ेगा आपको डिस्प्ले ऑप्शन में, इंटर करना है दोस्तों, डेबुक में जाना है आपको, यहाँ से इंटर करना है, सेल्स वाले वाउचर को सेलेक्ट करना है और अल्ट के साथ यहाँ से पी बटन प्रेस करना है। अल्ट पी जैसे ही प्रेस करेंगे दोस्तों वाउचर प्रिंट का यहाँ ऑप्शन देगा, वैसे ही इंटर प्रेस करना है दोस्तों। इंटर प्रेस कीजिएगा तो डेस्कटॉप पे सेव करने के लिए या फिर कहीं भी लोकेशन, तो यहाँ से हम एक लोकेशन डेस्कटॉप ले लेते हैं और फाइल का नेम ले लेते हैं। जैसे मान लिया जाए हमको डी पी के कर देते हैं दीपक के लिए, इंटर करेंगे और ये सेव हो जाएगा। अब दोस्तों इस बिल को प्रिंट करने के लिए इसको मिनिमाइज करते हैं और डीपी के नाम के यहाँ से फाइल को ऑन करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे टैक्स इनवॉइस आपको दिख जाएगा। अब दोस्तों इस बिल को प्रिंट करना है तो यहाँ से प्रिंटर का सिंबल दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जो प्रिंटर आपके कंपनी का है उसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से जैसे ही प्रिंट कमांड दीजिएगा दोस्तों, नंबर ऑफ कॉपी यहाँ लिख देना है और प्रिंट कमांड दीजिएगा दोस्तों, ये ऑलरेडी आपका प्रिंट आउट आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों बहुत ही आप आसानी से बिल को प्रिंट कर सकते हैं और बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर दीजिएगा वीडियो के। तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye, thank you. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।